तो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी और राहुल गांधी पर ईडी की कार्रवाई और कांग्रेस के सत्याग्रह में दिल्ली पुलिस की कार्रवाई को लेकर कांग्रेस अब संखनाद करने जा रही है। कांग्रेस का कहना है कि दिल्ली में प्रदर्शन करने गए कांग्रेसी नेताओं पर बर्बरतापूर्वक दिल्ली पुलिस और केंद्र की सरकार ने हमला किया है। इसके साथ ही मंत्री शिव डहरिया ने बड़ा आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस नेताओं पर जिस तरह से प्रदर्शन के दौरान हमला किया गया है, उसमें कई कांग्रेसी नेताओं की हड्डी पसली टूट गई है, कई जख्मी हो गए हैं, जिसको लेकर 16 जून से कांग्रेस प्रदर्शन की कड़ी की शुरुआत कर रही करेगी। पहले दिन राजधानी रायपुर के कलेक्ट्रेट चौक के सामने कांग्रेस धरना देंगे, जिसके बाद राज्यपाल से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपेंगे।
इस तरह के आतंक और अन्याय तो अंग्रेजों ने भी नहीं किया था, ये उससे भी आगे निकल गए हैं। और हमारे कांग्रेस मुख्यालय में जिस तरह से लाठीचार्ज किया गया, हमारे कई नेता घायल हैं, कई नेताओं की हड्डी पसली टूट गई है, हमारे घर में आके हमको मार रहे हैं। ये इस तरह का अन्याय अत्याचार हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। और कल एक दिवसीय धरना हम लोग राजभवन में पास देंगे और राज्यपाल को ज्ञापन भी देंगे। और आने वाले समय में किस तरह की रणनीति होगी ये हम लोग, हमारी पार्टी तय करेगी। और हम ये जो अंग्रेजों से भी ज़्यादा अन्याय, अत्याचार, क्रूर काम modi की सरकार कर रही है, उसके खिलाफ कल से हम लोग संखनाद कर रहे हैं।